एक नार्सिसिस्ट जब आपके अगेंस्ट स्मीयर कैंपिंग करता है और वो सबको आपके खिलाफ करता है, ठीक है, ये कोई ऐसा प्रोसेस नहीं होता कि एक दो दिन का प्रोसेस होता है, वो ऑलरेडी हमेशा से आपके लिए लोगों के माइंड फीड कर रहा होता है। लेकिन आ, क्योंकि देखिए आप जिस टाइप की सोल हैं उनको पता होता है कि एक ना एक दिन आपको जागृति आ जाएगी, एक ना एक दिन आप समझ जाओगे कि आपके साथ क्या चल रहा है। And that day if you go out and tell people कि क्या चल रहा है, क्या हो रहा है, तो कोई भी आपका यकीन ना करे, इसका इंतज़ाम वो पहले से कर सके, इसके लिए वो आपके खिलाफ पहले से ही लोगों का माइंड जो है वो फीड करके रखता है, भर के रखता है, लोगों का दिमाग भरना ज़रूरी समझता है। एक ऐसा वक्त आया होगा अगर आप किसी नार्सिसिस्ट के चंगुल में रहे हैं और आपने वक्त देखे हैं ऐसे वाले जहाँ पर आपकी इमेज को पूरी तरह से ख़राब कर दिया गया, आपका सोशल सर्कल पूरी तरह से ख़त्म हो गया, आपकी इमेज पूरी तरह से डैमेज हो गई, हर कोई आपके खिलाफ हो गया, आपके अपने भी आपके खिलाफ कर दिए गए और हर कोई आपको जज कर रहा है, कोई भी आपकी बात का यकीन नहीं कर रहा। यानी कि नार्सिसिस्ट ने आपको पूरी तरह से अलोन कर दिया, अकेला कर दिया, लोगों को पूरी तरह से आपको खिलाफ कर देते हैं वो, और वो ये बहुत ना चालाकी से, बहुत बारीकी से करते हैं। यही वजह है कि जब आप जाके सफाई दोगे, आप हड़बड़ा के एक दिन निकलोगे कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है, रुको मैं तुम्हें लोगों को बताती हूँ। आप जाइए लोगों को बताइए, लोग आपका यकीन नहीं करने वाले, क्योंकि उस नार्सिसिस्ट को मालूम था कि एक दिन ऐसा आएगा, उसने उस चीज़ की पहले से तैयारी करके रखी थी। एंड that day when जब आप बहुत इमोशनल अप एंड डाउन से गुजरेंगे, आप बहुत हड़बड़ा के तिल मिला के आप लोगों के पास जाएंगे, तो लोग पता है क्या समझेंगे, इन्होंने पहले से उनके माइंड भर के रखे होते कि इसका बहुत इमोशनल इम्बैलेंस है, ये बहुत एक इमैच्योर एनर्जी है, बहुत इमैच्योर इंसान है। और जब आप ऐसा कुछ करते हुए नार्सिसिस्ट की शिकायत लेकर लोगों के पास जाते हैं ना, तो लोग उल्टा आप ही को जज करते हैं और उनको लगता है कि बिल्कुल सही बात कही थी नार्सिसिस्ट ने आपके लिए कि आप काफ़ी इमेच्योर से इंसान है, और देखो देखो जैसा उसने बोला था ये सच में वैसा ही कर रही है, ये उसके खिलाफ ही बोल रहा है, बोल रही है, ठीक है। तो वहाँ पर आपकी सफाई काम नहीं आ सकती, वहाँ पर क्या काम आएगा? अगर आपको कुछ पता चलता है कि आपके खिलाफ ऐसा कोई एक्टिविटी हुआ है, मेरी लाइफ टाइम मैं बाहर गई, लोगों को बताया, लोगों को सफाई देने की कोशिश करी, but that was of no use then, क्योंकि तभी मैं भी मैच्योर थी, मैं इन ट्रेड्स को नहीं जानती थी, मुझे नहीं पता था मेरे साथ क्या चल रहा है। लेकिन वहाँ पर आपके लिए क्या काम करता है, क्या वर्क करता है, उस पर आते हैं। तो वहाँ पर आपके लिए वर्क करेगा, आप अपना फोकस हटा दीजिए। देखिए, इस तरह से सोचना स्टार्ट करिए। Then I reversed my thinking, मैंने अपनी सोच को रिवर्स कर दिया, उल्टा कर दिया। एक, दो, दस, बीस, पचास, सौ, कितने लोग हों हैं जो आप लोगों के, आप दोनों के क्लोज कॉन्टैक्ट में हैं, आपको भी जानते हैं। देखिए, पहली बात तो नार्सिस्ट उन लोगों को करेगा आपके खिलाफ जो आपको और उसको जानते हैं, जहाँ से उसको लगता है कि उसकी इमेज डैमेज हो सकती है, उसका सोशल सर्कल बर्बाद हो सकता है, वहाँ पर वो आपके खिलाफ चीज़ें करके रखेगा जहाँ उसको नुकसान की संभावना होगी। ठीक है, वो अपने सर्कल में कितना कर लेगा। हम्म, आपने उस सर्कल से बाहर निकल जाना है। बहुत दुनिया बहुत बड़ी है, लोग आपको काम भी देंगे, लोग आपसे बात भी करेंगे, लोग आपसे डील भी करेंगे, कोई कहाँ कहाँ जाकर आपके खिलाफ चीज़ें कर लेगा। तो इस चीज़ को ही रिवर्स कर दीजिए, आप अपना फोकस ही शिफ्ट कर दीजिए, क्योंकि ये भी नार्सिस्ट के लिए एक तरह की सप्लाई होती है। जब उसको पता चलता है कि उसका किया धरा इतना सक्सेसफुली वर्क कर रहा है और आप तिल मिला रहे हो, आप तड़प रहे हो, आप रो रहे हो, आप परेशान हो रहे हो, दैट, क्योंकि नार्सिस्ट कभी कर्मा में बिलीव नहीं करता, ठीक है, कभी भी नार्सिस्ट कर्मा में बिलीव नहीं करता, वो तो स्वयं में ही भगवान है, वो तो खुद ही खुद ही भगवान है, भगवान तो उसके आगे बहुत छोटा मोटा कोई वजूद है, ठीक है। तो भगवान बस उसके लिए मंदिर में रखी मूर्ति है जिसको बहुत अच्छे से वो अगरबत्ती करेगा, हम्म, ठीक है, ढोंग पाखंड कर लेगा, आ, बहुत भगवान के नाम के कोट्स लगा लेगा, बहुत भगवान के नाम की महिमा गा लेगा इंटरनेट पे, सूडो साइक अपनी स्पिरिचुअलिटी दिखाने के लिए, झूठा अपना स्पिरिचुअल साइड दिखाने के लिए, फेक स्पिरिचुअलिटी, ठीक है। बट the thing is, वो असलियत में अंदर से डिवाइन जस्टिस को, कर्मा को बिलीव नहीं करते हैं, नहीं करते हैं। तो आपके लिए क्या वर्क करेगा? आपके लिए वर्क करेगा वो वो बुरे कर्म करने से कभी हटेगा नहीं, भूलना मत, ठीक है ना। आपके लिए सिर्फ एक और एक, सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ वर्क करती है, वो करती है आप अपना फोकस शिफ्ट कर दीजिए, अपना पूरा फोकस उस Person से और जो लोग उससे मैनिपुलेट हो गए उनसे हटाकर आप अपना पूरा फोकस उसकी फ्लाइंग मंकी से हटाकर अपने ऊपर ले आइए।
अपने ऊपर ले आइए, आपको बिलीव मी बहुत बड़ी दुनिया है, आपको सब कुछ मिलेगा, आपको प्यार भी मिलेगा, रिस्पेक्ट भी मिलेगा, आपको काम भी मिलेगा। जो कुछ नार्सिसिस्ट ने आपका नुकसान किया है, कुछ समय बाद आप उसको रिकवर कर लगे अगर आप उस पर अपने आप पर ही फोकस रहते हो, उस पर से फोकस हटाते हो, अगर उसकी बातों से इफ़ेक्ट नहीं होते हो, क्योंकि तब थोड़े दिन बाद आप उसकी इंटरेस्ट की चीज़ भी नहीं रह जाओगे, ठीक है। अगर आप उस पर से पूरी तरह अपना फोकस हटा लोगे, सेल्फ पे सेंटर्ड हो जाओगे, अपनी एनर्जी पे ही फोकस करोगे, थोड़े टाइम बाद आप उनके लिए बोरिंग भी हो जाते हो, क्योंकि उनको वो शिकार चाहिए जो उनको अल्टीमेट सप्लाई देता रहे, है ना। तो उनको सिर्फ आपने इतना करना है कि हाथ जोड़िए, ठीक है, और वहाँ से निकलिए। दस बीस पचास लोग जो उसके द्वारा मैनिपुलेट हो गए वो आपकी लाइफ डिसाइड नहीं करते, ठीक है। आपकी लाइफ आप खुद डिफाइन करते हो, वो लोग आप कोई नहीं होते आपकी लाइफ को डिफाइन करने वाले। वो आपको लाख बुरा कह ले, आखिर एक दिन दुनिया आपको पहचान लेगी, ठीक है, आपकी वैल्यू जान लेगी और आप निकल जाएंगे, बिलीव में निकल जाएंगे, अदरवाइज आप फंसे रह जाएंगे। Thank you so much.